हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और अपने एग्जाम्स की तैयारी काफ़ी अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग लेकर आए हैं जितने भी बच्चे इस बार एग्जाम देने वाले हैं secondary school examination matric board छात्रों के लिए दो हज़ार चौबीस में, उन सभी छात्रों के लिए यहाँ पे मैथमेटिक्स गणित का काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन जो आप सभी को ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उसी का हम लोग यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आप सभी को बताऊंगा, ठीक है, जो आप सभी के एग्जाम्स में यहाँ से कई सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और ये सारे क्वेश्चन Bihar बोर्ड के द्वारा जारी ऑफिशियल क्वेश्चन पेपर है जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं और उसमें से चुना हुआ क्वेश्चन है सारे और मॉडल सेट पे आधारित है, जो आप सभी के एग्जाम्स में हूबहू कई सारे क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेंगे, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, शेयर कर देना इस वीडियोज़ को। और ये वेबसाइट है Stark Study डॉट कॉम, ये आप सभी का ही वेबसाइट है, गूगल पे लिखना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ से लाखों छात्र पढ़ाई करते हैं। यहाँ पे आप लोगों को मिलेगा चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव, हर एक सब्जेक्ट का जो भी आप लोग को सब्जेक्ट है सभी का मॉडल सेट के साथ साथ प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर और ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट भी कर सकते हो, तो जाके जरूर विजिट करना। चलिए हम लोग एक एक प्रश्न को देखते हैं। देखिए हमारे पास पहला प्रश्न है, अंत तक सारे देखना, मैं फिर से बता रहा हूँ, काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे सिलेक्ट किया गया है। पहला प्रश्न हमारे पास कि यदि दो वृत्तों की त्रिज्याओं का अनुपात दिया गया है तो उनके क्षेत्रफलों का जो अनुपात होगा वो क्या होगा। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि अगर त्रिज्या आर वन बटा में are to है दो वृत्तों का, जो दो बटा में तीन है, तो क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, बटा में फिर पाई are to का स्क्वायर, तो पाई से पाई गया, आर वन कितना है दो बटा में तीन, दोनों का स्क्वायर लिख सकता हूँ क्या, तो ये हो जाएगा आपका चार बटा में नौ, जो आप सभी के ऑप्शन में सी है, यही इसका राइट है। इससे इसका अर्थ यहाँ पे आप लोग को ये बता रहा है कि जब भी किसी वृत्तों की त्रिज्याओं का अनुपात या फिर त्रिज्या दिया रहा है, ठीक है ना, त्रिज्याओं का अनुपात, तो क्षेत्रफल का अनुपात आसानी से निकाल लेना, उस त्रिज्या को क्या करना, स्क्वायर कर देना, ठीक है ना, ताकि आप लोगों को यहाँ से क्षेत्रफल का अनुपात निकल जाएगी। तो एक का यहाँ पे सी जो है वो राइट आंसर हो जाएगी। चलिए सेकेंड नंबर हमारे पास प्रश्न है यहाँ पे, दूसरा नंबर प्रश्न है कि यदि एक वृत्त की परिधि आठ पाई है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो परिधि दे दिया गया है, यहाँ से हम लोग को त्रिज्या निकालना पड़ेगा। परिधि क्या होता है, टू पाई आर होता है किसी भी वृत्त का, जो एट पाई के बराबर है। तो पाई से पाई यहाँ पे गया, दो चौके आठ, तो आर का वैल्यू यहाँ से निकल गया चार सेंटीमीटर, ठीक है, या फिर चार सेंटीमीटर नहीं दिया गया तो छोड़ दो। यहाँ से आर का वैल्यू चार आ गया, तो क्षेत्रफल क्या होता है, किसी भी वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर, पाई को पाई रहने दो क्योंकि ऑप्शन में पाई ही दिया गया है, और आर के जगह पे चार निकला है तो चार का स्क्वायर कर दो, तो चार का स्क्वायर करोगे तो ये सोलह पाई के बराबर हो जाएगी, जो ऑप्शन नंबर आपको बी में है, यही इसका क्या होगा आंसर राइट हो जाएगी, दो का बी आपको सही उत्तर हो जाएगी। चलिए थर्ड नंबर देखते हैं। जो भी प्रश्न मैं बता रहा हूँ ये सारे के सारे आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा, ताकि इस तरीके के प्रश्न आप सभी के एग्जाम्स में आएंगे तो आप आसानी से बना पाओगे। थर्ड नंबर है कि बिंदु दो कॉमा माइनस पाँच किस चतुर्थांश में स्थित है, तो ये काफ़ी सिंपल प्रश्न है।
चतुर्थांश आपको पता होगा, जैसे ये आपका चतुर्थांश है, इसको हम लोग एक्स एक्स निर्देशांक बोलते हैं, इसको वाई। इसमें सारे पॉजिटिव होता है, एक्स और वाई दोनों। इसमें होता है माइनस में एक्स प्लस में वाई होता है। इस थर्ड में होता है आपका तीनों दोनों माइनस, और इसमें होता है आपका प्लस और माइनस, ठीक है। ये फर्स्ट हुआ, ये सेकेंड हुआ, ये थर्ड हुआ, ये फोर्थ हुआ, ठीक है ना। तो पूछा गया है दो कोमा माइनस पाँच, मतलब प्लस जो है वो एक्स है, उसके बाद माइनस, तो इसका मतलब इसमें है फोर्थ में, ये चतुर्थ चतुर्थांश हो जाएगी फोर्थ में, ठीक है ना। तीन का ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट हो जाएगी। चलिए फोर्थ नंबर देखते हैं कि वाई अक्ष से बिंदु सेवन कोमा थ्री की दूरी क्या होगी। बहुत ही सिंपल है, इसको भी आप लोग आसानी से समझ लो। जैसे हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, एक एक्स अक्ष और वाई अक्ष खींचा, ठीक है। यहाँ पे तो बोला गया है वाई अक्ष से दूरी, तो वाई अक्ष तो ये है आपका, वाई क्या है आपका, ये है ना, ये क्या है आपका वाई है, ये वाला है ना, ये वाला वाई, और ये वाला क्या है आपका एक्स है, ठीक है। तो हम लोगों को एक्स वाई अक्ष से बोल रहा है, तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, इधर खींचेंगे, तो वाई अक्ष से जो दूरी होगी वो क्या कहलाएगा, एक्स अक्ष कहलाएगा, एक्स का दूरी कहलाएगा। तो यहाँ पे मान लेते हैं सेवन कोमा थ्री है, तो सेवन कोमा थ्री तो ये आपका एक्स हुआ और ये आपका वाई हुआ, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू जब वाई अक्ष से पूछा जाएगा तो एक्स का मान बताना है आप लोग को, तो एक्स का मान कितना है, सात, यही इसका राइट आंसर हो जाएगी। जब वाई अक्ष से आपको पूछता तो सात होगा, अगर एक्स अक्ष से पूछता तो तीन होता। जब आपको एक्स अक्ष से बिंदु की दूरी पूछा जाएगा तो आपको वाई का मान बताना है, और वाई अक्ष से जब दूरी पूछा जाएगा तो एक्स का मान बताना है, ठीक है। तो यहाँ पे वाई अक्ष से पूछा जा रहा था हम लोगों से, तो एक्स का मान बताना है, तो एक्स के जगह पे यहाँ पे सात है, तो यहाँ पे चार का जो है बी ऑप्शन राइट हो जाएगी। नेक्स्ट हमारे पास प्रश्न है यहाँ पे फिफ्थ नंबर, कहा गया कि मूल बिंदु से माइनस पाँच कोमा पाँच की दूरी क्या होगी। जब भी मूल बिंदु से आप लोगों को कोई भी दूरी पूछा जाएगा तो आपको कुछ भी नहीं करनी है, बहुत ही सिंपल होता है ये। आपको रूट अंडर में माइनस जो दिया गया है यहाँ पे पाँच कोमा पाँच, उसका दोनों का स्क्वायर करके जोड़ देना है, ठीक है ना। जो भी मान आएगी वही इसका क्या होगा, आंसर होगा। जैसे यहाँ पे पच्चीस प्लस पच्चीस, ये रू, रूट अंडर में पचास हो गया, रूट अंडर पचास का अगर वैल्यू निकालोगे आप लोग तो ये हो जाएगा आपका फाइव रूट टू, क्या होगा फाइव रूट टू, इसी का आंसर आपका हो गया पाँच का ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट हो जाएगी। जब भी आपको याद रखना है कि मूल बिंदु से दूरी पूछा जाएगा तो आपको स्क्वायर करना है और रूट अंडर में डाल देना है दोनों का, ठीक है, प्लस करके। नेक्स्ट हमारे पास है सिक्स नंबर, कहा गया कि कोई बिंदु है पी और क्यू, उसके बीच की दूरी निकालनी है। तो ये निर्देशांक कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस होते हैं, जब बस आपको दूरी फार्मूला याद होनी चाहिए। तो हम लोग जानते हैं कि डिस्टेंस फार्मूला जो होता है वो आपका होती है रूट अंडर में x two minus x one या फिर x one minus x two का होल स्क्वायर प्लस होता है आपका y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स वन के जगह पे टू और वाई वन के जगह पे थ्री है और एक्स टू के जगह पे फोर और वाई टू के जगह पे वन है। तो बस हमको यहाँ पे मान पुट करना है। एक्स टू के जगह पे चार में से दो गया तो दो का स्क्वायर, प्लस आपको वाई टू में से वाई वन को घटाना है, तो एक में से तीन को घटाओगे तो माइनस टू, तो माइनस टू का स्क्वायर करो या फिर प्लस टू का स्क्वायर करो, बात एक ही आएगी। तो हम लोग यहाँ पे माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा आपका दो का स्क्वायर चार प्लस माइनस दो का स्क्वायर चार, तो ये हो जाएगा रूट अंडर में एट। इसका वैल्यू निकालोगे तो ये हो जाएगा टू रूट टू। तो यहाँ पे सिक्स का जो है बी ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगी। तो याद रखना है कि जब भी कोई आपको किसी भी बिंदु दे दिया जाएगा, दो बिंदु, और उसके बीच की दूरी पूछा जाएगा, तो बस आपको एक छोटा सा फार्मूला याद रखनी है, रूट अंडर में x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ठीक है। या फिर आप ये भी याद रख सकते हो x two minus x one plus y two minus y one का होल स्क्वायर, ठीक है, रूट अंडर में डालना है। तो इसी पे हम लोगों ने यहाँ पे इस क्वेश्चन को सोल्व किया है, तो सिक्स का बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट सेवन नंबर है कि cosec square theta into tan square theta into cos square theta का वैल्यू क्या होगी। तो काफ़ी सिंपल है, बस आपको यहाँ से क्या करना है, कोसेक स्क्वायर थीटा को हम लोग लिख सकते हैं क्या, one upon sine square theta बोलोगे लिख सकते हो। टेन स्क्वायर थीटा को लिख सकते हैं हम लोग साइन स्क्वायर थीटा बट्टा में कॉस स्क्वायर थीटा, और कॉस स्क्वायर थीटा को हम लोग रहने देते हैं, ठीक है। तो कॉस से कॉस ये कट गया आपका, साइन से साइन कट गया, तो बच्चा क्या हमारे पास एक बच्चा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया, एक हो गया, सेवन का ए। जब भी इस तरह के प्रश्न आप लोगों को दिए जाएंगे तो बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है किस तरीके से हम लोग यहाँ पे मान पुट करेंगे ताकि ये आपस में कट जाए, ठीक है। जैसे यहाँ पे कोसेक स्क्वायर दिया गया था तो हम उसको one upon sine square theta लिख सकते थे, और टेन स्क्वायर थीटा को हम लोग लिख सकते थे sine square theta upon cos square theta, और कॉस स्क्वायर थीटा को छोड़ दिया जो आपस में कट गया दोनों, ठीक है। एट नंबर हमारे पास है कि जब भी एक ही त्रिज्या वाले एक गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल तथा एक अर्ध गोले के कुल पृष्ठ क्षेत्रफल का अनुपात पूछा जाएगा तो आपको क्या करना है इसमें, देखिए एक ही त्रिज्या पूछा गया, ठीक है ना, तो एक ही त्रिज्या दोनों के लिए एक त्रिज्या जो है वो सेम है, गोला के लिए भी और अर्ध गोले के लिए भी। तो गोला का पृष्ठ क्षेत्रफल सबसे पहले पता होनी चाहिए, उसके बाद अर्ध गोले का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल पता होनी चाहिए। तो हम लोग जानते हैं कि गोले का जो पृष्ठ क्षेत्रफल होता है वो फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर होता है, और अर्ध गोले का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल जो होता है वो आपका थ्री पाई आर स्क्वायर के बराबर होती है। क्योंकि त्रिज्या सेम है तो दोनों को हम लोग आर मान लेते हैं। तो अनुपात पूछा गया तो अनुपात बराबर लिखेंगे हम लोग, गोले का कुल पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा फोर पाई आर स्क्वायर, अब बट्टा में आपको अर्ध गोले का होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ से आर आर तो दोनों में कॉमन था तो यहाँ से आर से आर के कट गया, पाई दोनों में कॉमन है तो पाई भी आपस में कट गया, तो बचा क्या हम लोग के पास चार बट्टा में तीन, जो चार अनुपात तीन कहलाएगा, ठीक है। जो ऑप्शन नंबर आपको डी में दिया गया है यही इसका राइट आंसर हो जाएगी। नाइन नंबर हमारे पास है कि यदि कोई बिंदु ए वाई अक्ष के दाईं ओर पाँच इकाई दूरी पर एक्स अक्ष पर स्थित हो तो ए के निर्देशांक क्या होंगे। देखो बस इसमें थोड़ा सा दिमाग लगानी है, क्या बोला गया हम लोगों के पास, मान लेते हैं कि आपको ये एक्स एक्सिस है और ये आपका वाई एक्सिस है, तो बोला गया है कि वाई अक्ष के, ठीक है, तो ये आपका क्या है, वाई है और ये आपका एक्स है। तो हम लोगों से क्या कहा गया यहाँ पे, वाई अक्ष के दाईं ओर, ये आपका हो गया दाईं ओर और ये हो गया आपका बाईं ओर, किसके, तो एक्स अक्ष, सॉरी वाई अक्ष के, ठीक है ना। तो बोला गया है वाई अक्ष के दाईं ओर, तो वाई अक्ष के दाईं ओर तो ये होगा पाँच इकाई, तो इसका मतलब इधर पाँच होगा, पर एक्स अक्ष पर स्थित हो, ठीक है, तो एक्स अक्ष पर स्थित है पाँच, तो ए के निर्देशांक जो होंगे वो क्या होंगे, ठीक है, तो ए के जो निर्देशांक होंगे सबसे पहले एक्स को मान लिखेंगे तो पाँच, और वाई अक्ष का मान यहाँ पे, वाई का मान एक्स अक्ष पे हमेशा जीरो होता है, तो यहाँ पे पाँच कोमा जीरो जो है ये इसका निर्देशांक कहलाएगा, ठीक है। तो नाइन का आपका ए जो है ये राइट आंसर हो जाएगी। बस आपको दाईं और बाईं का यहाँ पे ध्यान रखनी है कि क्या बोला गया यहाँ पे। दाईं बोला गया है तो प्लस में यहाँ पे पॉजिटिव मान होगी, अगर बाईं पूछा जाता है वाई अक्ष के तो वाई का एक्स का मान निगेटिव होता है, वाई का मान पॉजिटिव ही होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे नाइन का सी करेक्ट हो गया। चलिए टेन नंबर हमारे पास प्रश्न है, कहा गया है कि एक बटा टू प्लस एक बटा थ्री प्लस एक बटा छः प्लस डॉट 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 नौ पदों का योग आपको बतानी है। तो यहाँ से हम लोग हमको पता चल गया है कि इसमें नौ टर्म है, तो एस नाइन का वैल्यू हम लोगों से पता करनी है यहाँ पे। तो ए का वैल्यू हम लोगों को दिया गया है एक बटा में टू, डी का वैल्यू निकाल सकते हैं एक बटा थ्री माइनस एक बटा टू, इसको फर्स्ट लास्ट सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को घटा के, तो यहाँ पे तीन दूनी छः हो जाएगा, तीन का यहाँ पे दो माइनस थ्री, तो ये माइनस वन बटा में छः, ठीक है। तो ये माइनस में आपको यहाँ से कॉमन डिफरेंस जो है ये आ गया, ठीक है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, एस एन नाइन का फार्मूला जो होता है यहाँ पे एस एन का वो होता है N by two into two A plus N minus one into D, ठीक है। तो एन का वैल्यू यहाँ पे नौ बटा टू हो जाएगा, टू ए तो टू गुने एक बटा टू प्लस एन आठ गुने D minus one upon six, ठीक है। ये इतना तक आपको तो समझ में आ रही होगी अच्छे तरीके से। अब यहाँ से दो से दो गया आपका, और ये चार दूनी आठ और तीन दूनी छः यहाँ पे हो जाएगा। तो ये नौ बटा में टू यहाँ से दिया गया है, तो एक प्लस माइनस कर देता हूँ क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा यहाँ पे, तो माइनस में चार बटा में तीन। जब इसको कैलकुलेशन करोगे तो ये नाइन अपॉन टू गुने तीन एल सी एम आएगा, तो थ्री में से चार जाएगा तो माइनस वन बटा तीन, ठीक है। यहाँ से तीन तिया नौ हो जाएगा, तो ये आपका माइनस थ्री बाई टू निकल गया। यहाँ पे ऑप्शन नंबर आपको ए यहाँ पे मिल रहा है, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगी। तो हम लोगों ने यहाँ पे एक से लेकर दस क्वेश्चन तक किए हैं जो आप सभी के लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित है। जितने भी अभ्यर्थी इस बार एग्जाम देने वाले हैं दो हज़ार चौबीस के बोर्ड परीक्षा में, उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये सारे प्रश्न। बिहार बोर्ड के द्वारा जारी मॉडल सेट क्वेश्चन थे प्रीवियस ईयर्स के, जो आप सभी के एग्जाम से लगातार कई बार पूछे जा चुके हैं, ठीक है।
तो इसी तरीके के और भी काफ़ी सारे वीडियोज़ लेकर आने वाला हूँ इस चैनल की ओर से। तो चैनल को सारे सब्सक्राइब कर लेना ताकि इस तरह के जल्द जैसे हम लोग वीडियोज़ अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। ये वेबसाइट है हमारा Stark Study डॉट कॉम, यहाँ से लाखों छात्र पढ़ रहे हैं, तो आप लोग जाके पढ़िए और यहाँ पे ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट करते रहिए, क्योंकि बिहार बोर्ड में आप लोगों को पचास परसेंट ऑब्जेक्टिव कर दिया गया है। तो ये यहाँ पर अगर प्रैक्टिस करोगे तो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा एग्जाम्स में क्वेश्चंस को सोल्व करने के लिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग पढ़ाई करते रहिए। बाय बाय सभी को।